तो इस वीडियो में जो हम यूएफा चैंपियंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा PSG vs Club Brugge के बीच। मैच का वेन्यू होगा पेरिस। रात में 11:15 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें पीएसजी की, ये क्लब फ्रेंच लीग में खेलता है और वहाँ का one of the best club तो है ही, लेकिन मेसी के आने के बाद से अब वर्ल्ड के one of the best club में भी काउंट होने लगा है। बात करें क्लब ब्रूगा की, ये क्लब बेल्जियम प्रो लीग में खेलता है और जो बेल्जियम में लीग होती है वहाँ के टॉप टू थ्री क्लब्स में काउंट होता है। फिलहाल ये दोनों सेम ग्रुप में है और ये इस ग्रुप का लास्ट मैच है, यानी कि इसके बाद सीधे नॉकआउट फिक्सचर्स स्टार्ट हो जाएंगे। फिलहाल आप देखेंगे क्लब ब्रूगा अभी फिलहाल जो यूसीएल में नेक्स्ट स्टेज में नहीं पहुंच सकता, बिकॉज पांच मैचेस में उनके चार ही पॉइंट है और वो टॉप टू में अब फिनिश नहीं कर पाएगा, तो वो इस रेस से तो बाहर हो गया है। बट उनके पास एक चांस है नंबर थर्ड पोजीशन में फिनिश करके जो यूरोपा लीग होती है, यूसीएल से जो थोड़ी छोटी लीग होती है, उसके नॉकआउट स्टेज में पहुंचने का। उसके लिए उनको क्या प्रे करना होगा कि आज जो मैनचेस्टर सिटी है वो आरबी लेप्जिग को हरा दे और यहाँ पे क्लब ब्रूगा कैसे भी पीएसजी के अगेंस्ट एक ना एक पॉइंट अर्न कर ले, फिर चाहे वो ड्रॉ से या पीएसजी को हरा के, जिससे कि उनके पाँच या सात पॉइंट हो जाए और यहाँ पे आरबी लेप्जिग फोर पॉइंट के साथ लास्ट पोजीशन में सिमट जाए। फिलहाल के लिए अभी तक इस ग्रुप में क्लब ब्रूगा ने बिल्कुल अच्छा नहीं किया है। ऑल्दो इन्होंने पहले मैच में पीएसजी के अगेंस्ट बहुत अच्छा किया था, उसके बाद काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस किया है। पाँच में सिर्फ एक मैच जीते हैं, एक ड्रॉ है, तीन हारे, पाँच गोल स्कोर किए, बट इन्होंने सोलह गोल कंसीड कर दिए हैं पाँच मैचेस में। बात करें पीएसजी की, ये टीम अभी सेकंड पोजीशन में और ये ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है नेक्स्ट राउंड के लिए। अब ये आज जीतेंगे भी तब भी सेकंड में ही रहेंगे, हारेंगे भी तब भी सेकंड में ही रहेंगे, इनके लिए ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होगा। एट आठ इनके पॉइंट है पाँच मैचेस में, दो विक्ट्रीज हैं, दो ड्रॉज हैं, एक लॉसेस है, अच्छे नौ गोल स्कोर किए हैं, सात गोल इन्होंने कंसीड किए हैं। तो फिलहाल इस मैच में पीएसजी एक फेवरेट साइड होगी। ऑल्दो क्लब ब्रूगा ने लास्ट टाइम पीएसजी को अपने घर में बहुत अच्छी टक्कर दी थी, मेरे को याद है वो मैच अच्छे से, मेसी, नेमार, एम्बापे ने तीनों ने पहली बार एक साथ खेला था और बहुत अच्छा मैच था। लेकिन यहाँ पे पीएसजी अपने घर में और यहाँ पे इस मैच में फेवरेट्स होने वाली है, तो इस स्मॉल लीग में हम पीएसजी को ही फेवरेट करके अपनी टीम बनाएंगे। फिलहाल मैं आपको अभी तक स्टार्टिंग के पाँच के पाँच मैचेस दिखाता हूँ पीएसजी ने चैंपियंस लीग में कैसा किया है। सबसे पहले इसी क्लब ब्रूगा से यही वाले मैच की अभी मैंने बात की थी, वन वन ड्रॉ खेला, फिर टू नील से अपने घर में उन्होंने मैनचेस्टर सिटी जैसी टॉप साइड को हराया, फिर थ्री टू से उन्होंने आरबी लेप्जिग को हराया, फिर आरबी लेप्जिग से एक टू टू ड्रॉ खेला और पिछला जो मैच खेला वो टू वन से मैनचेस्टर सिटी से अवे जाके हार गए। तो अभी तक मिक्स सा परफॉर्मेंस रहेगा कहा जाएगा इसे पीएसजी का। बात करें क्लब ब्रूगा की, पहले पीएसजी से अच्छा वन वन ड्रॉ खेला, टू वन से उन्होंने लेप्जिग को हराया, उसके बाद से उन्होंने स्ट्रगल किया है जो पिछले तीन लगातार मैचेस हैं। फाइव वन उनको मैन सिटी ने हरा दिया, फोर वन फिर से मैन सिटी ने हराया और फाइव नील से आरबी लेप्जिग ने हरा दिया। तो रिसेंटली लास्ट तीन मैचेस में उनकी फॉर्म अच्छी नहीं है, जो स्टार्टिंग दो मैचेस में चल रही थी। तो कुछ ऐसी स्कोर लाइन आज भी आपको देखने को मिल सकती है अगर पीएसजी अपने फुल फ्लो में होती है, एम्बापे मेसी फुल फ्लो में एक साथ रिदम में खेलते हैं तो इनको थ्रैश कर सकते हैं। फिलहाल मैंने बता दिया स्मॉल लीग में क्लियर कट फेवरेट साइड होगी पीएसजी, बट ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन क्लब ब्रूगा फेवर के भी डालना, बिकॉज ये डेस्परेट होंगे आज एक पॉइंट अर्न करने के लिए, क्योंकि इनको यूरोपा लीग खेलनी है तो यहाँ पे पॉइंट अर्न करना पड़ेगा। तो इस वजह से क्लब ब्रूगा के एक दो कॉम्बिनेशन जरूर ग्रैंड लीग में ले जाइएगा, लेकिन स्मॉल लीग में हम फेवरेट पीएसजी को ही करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अभी हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम फेवरेट्स पीएसजी की बात करेंगे, तो ये फेवरेट्स हैं, इनके हम स्मॉल लीग में मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे यानी कि सेवन, और अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। पीएसजी के लिए नेमार, ड्रेक्सलर और रेमोस बाहर हैं। अब इनकी इलेवन देखते हैं, डोनारुमा इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे हकीमी, मार्किनियोस, केहरर और नूनो मेंडिस। अब दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे हो सकती है, एक तो इस मैच में आपको क्रेडिट प्रॉब्लम हो सकती है, दूसरा आपको अनएक्सपेक्टेड चेंजेस दिख सकते हैं पीएसजी की लाइनअप में, बिकॉज उनको यहाँ पे ड्रॉप होने का मतलब बाहर होने का कोई खतरा नहीं है, ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके हैं, बट स्टिल एक reliable source top French website से जो मुझे इलेवन मिली है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये चार इनके डिफेंडर होंगे। अब यहाँ पे किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं पीएसजी को करूँगा, अच्छा उनका क्लीन शीट का चांस है, दूसरा पोजीशन भी डोमिनेट करेंगे, तो मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर आपको रिकमेंड करूँगा। आप ये चारों पिक कर सकते हैं, नहीं तो चार में से मिनिमम तीन तो आप श्योरली पिक करिए पीएसजी के ही डिफेंडर। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे हकीमी एंड मार्किनियोस। खासतौर पे मार्किनियोस की रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, अभी इन्होंने रिसेंटली एक लीग वन मैच में दो गोल मारे एक सेंटर डिफेंडर होते हुए, हेडर्स में बहुत अच्छे हैं, पासेस बहुत ज़्यादा करते हैं, डिफेंसिव वर्क करते हैं। और हकीमी दोस्तों राइट, वैसे तो राइट बैक है लेकिन एक विंग बैक की तरह खेलते हैं, बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं। ऑल्दो रिसेंटली कुछ मैचेस से गोल असिस्ट नहीं आया, बट कभी भी इनका गोल असिस्ट आ सकता है। राइट बैक पोजीशन से इतने ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर है, साथ में थोड़े बहुत डिफेंसिव वर्क करते हैं, एक्स्ट्रा क्लीन शीट हो गई तो उसके भी बोनस पॉइंट दे देंगे। तो ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइसेस हैं। इवन इन दोनों में किसी एक को आप लो स्कोरिंग मैच में वाइस कैप्टनसी के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। नंबर थ्री चॉइस मेरी नूनो मेंडिस रहेंगे, लेफ्ट साइड से अटैकिंग वाइज अच्छे हैं, ये रन अच्छे बनाते हैं, असिस्ट पोटेंशियल इनके पास है, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी सुधार ले तो एक टॉप क्वालिटी लेफ्ट बैक बन जाएंगे। अभी यंग है, पोटेंशियल बहुत है, तो ये मेरी रहेंगे थर्ड चॉइस। किसी एक को ड्रॉप करना है आप केहरर को ड्रॉप कर सकते हैं, नहीं तो अभी के लिए आप चारों भी पिक कर सकते हैं या तीन पिक करने तो इन तीनों के साथ जा सकते हैं। अब मिडफील्ड में विराती, वाइनाल्डम और गे खेलेंगे, तीनों ही दोस्तों रैंडम गोल असिस्ट करने में केपेबल है, बट हम सब तो पिक नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम और हो रही है ना, क्रेडिट को भी देख के चलना है because credit problem बहुत हो जाएगी। एम्बापे और मेसी बहुत ज़्यादा क्रेडिट खेल रहे हैं, घेर रहे हैं और इन दोनों को तो हम ड्रॉप करने का सोच भी नहीं सकते। तो एक एक करके बता दो, पहले मैं आपको फॉरवर्ड से स्टार्ट करता हूँ। एम्बापे मेसी हंड्रेड परसेंट मैं पिक करूँगा और इस मैच में reliable captain vice captaincy option होंगे। मेसी ऑल तो जब से आए उतना ज़्यादा खास भी नहीं किया जितनी एक्सपेक्टेशन थी, बट मेसी के बारे में बताने की ज़रूरत है नहीं। वर्ल्ड क्लास फुटबॉलर है, अभी अभी बैलन डॉर जीता है, तीन गोल फिर भी इनके हैं अभी तक, टॉप गोल स्कोरर है यूसीएल में। और अभी इन्होंने रिसेंटली एक लीग वन मैच में हैट्रिक ऑफ असिस्ट की थी। एम्बापे इज एम्बापे, ये भी एक वर्ल्ड क्लास अटैकर है, इनको भी मैं श्योरली पिक करूंगा और ये दोनों ही इस मैच में reliable captain vice captaincy option रहने वाले हैं। अब आते हैं डी मरिया पे। अब दोस्तों अगर आपको डी मरिया पिक करने हैं ना, ये पड़ रहे हैं नाइन क्रेडिट के। ऑल डी मरिया कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, बट प्रॉब्लम क्या हो रही है, अगर डी मरिया हमें पिक करने हैं तो जो अपोनेंट है वहाँ के हमें दो या तीन बेस्ट प्लेयर ड्रॉप करने पड़ रहे हैं। इस वजह से अभी के लिए मैं डी मरिया पिक नहीं कर रहा हूँ। ऑल्दो आपका अपोनेंट लाया, हमने पिक नहीं किया, इनने गोल असिस्ट मार दिया, हमारा गेम हो जाएगा खत्म। मैं क्या लीजिए हल्का सा रिस्क ले रहा हूँ, सेफ जाना, इनको पिक करना, फिर आपको अपोनेंट के दो तीन बेस्ट प्लेयर ड्रॉप करने पड़ेंगे, तो वहाँ पे दिक्कत आ रही है। और अगर डी मरिया का ऑफ डे होता है ना तो इनसे ज़्यादा पॉइंट ये मिडफील्डर दे सकते हैं, विराती, वाइनल्डम, गुए में से कोई एक, बिकॉज ये अच्छा खासा डिफेंसिव वर्क भी करते हैं और ये चांस वगैरह क्रिएट यानी कि ऑफेंसिव वर्क करने में भी केपेबल है। अभी के लिए मैं जा रहा हूँ वाइनल्डम और विराती के साथ। वाइनल्डम रिसेंटली इन्होंने गोल असिस्ट भी करने लगे हैं, जैसा ये नीदरलैंड नेशनल टीम के लिए करते हैं, और इनकी फॉर्म भी अब वापस आ गई है, डिफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं, अच्छा खासा ऑफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं, सिलेक्शन भी आई है और सिर्फ 8.5 क्रेडिट के मिल रहे। दूसरा मैं जाऊंगा मार्को विराती के साथ, अभी इंजरी से कमबैक किया, बहुत ज़्यादा इंजर्ड होते हैं, बट ये एक वर्ल्ड क्लास मिडफील्डर है, इटालियन नेशनल टीम के भी टॉप मिडफील्डर में आते हैं। ये बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करते हैं, बहुत ऑन टारगेट भी लेते हैं, कभी कभी डिफेंसिव वर्क भी बहुत ज़्यादा करते हैं, पासेस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं, मतलब मिडफील्ड में एक गेम कंट्रोल करते हैं अगर ये फुली फिट रहे तो। तो विराती एक टॉप क्वालिटी प्लेयर है जो मिनिमम 20 से 25 पॉइंट तो हर मैच में देते ही देते हैं। ये अगर इनके इसके साथ इनका असिस्ट वगैरह आ जाता है तो और बोनस हो जाएगा। तो अभी के लिए मैं जा रहा हूँ विराती और वाइनाल्डम के साथ, बट विराती के साथ दिक्कत यही है कि ये कभी कभी रैंडम सब्सिट्यूट हो जाते हैं। गुए इनका बीच में एक दो महीने पहले एक पर्पल पैच चला था जिसमें इनके गोल्स पे गोल्स भी आ रहे थे, लेकिन अब वो शांत हो गए। लास्ट छः सात मैच से गोल नहीं आया, एक डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है। आपको लगता है विराती पे आपको भरोसा नहीं है, आप गुए के साथ जा सकते हैं, ये भी डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकते हैं। और क्या भरोसा कभी लॉन्ग रेंज से शूट मारा गोल में चले गया, वो बोनस हो जाएगा। तो फिलहाल ये पीएसजी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। Must pick player I think Marquinhos, Hakimi, Nuno Mendes, Mbappe, Messi, ये पांच प्लेयर मस्ट पिक है। सिक्स प्लेयर या जो सेवन प्लेयर होगा, या तो आपको चौथा डिफेंडर ले आना है, आप केहरर के साथ जा सकते हैं, नहीं तो आप विराती, वाइनाल्डम, गोए में किसी दो के साथ जा सकते हैं। अगर आप क्रेडिट बचा पा रहे हैं तो आप डी मरिया को पिक कर सकते हैं six player, then seven player में इन चार में किसी एक को पिक कर सकते हैं। फिलहाल ये अभी तक के इनके सीजन के यूसीएल के स्टेट है। पेनाल्टी जो भी होगी एम्बापे और मेसी में से ही कोई एक लेने वाले हैं। अब ये इनका मैनेजर ही जानता है इन दोनों में कौन लेगा। फिलहाल हम अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर आपको रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की final small league team और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहाँ से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं क्लब ब्रूज या क्लब ब्रूगा उनकी। फिलहाल साइमन मिन्योलेट जो कि फॉर्मर लिवरपूल गोलकीपर है, इनके गोलकीपर होने वाले हैं, अच्छे खासे आपको सेविंग पॉइंट्स दे सकते हैं, तो इनको मैं रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है, क्लिंटन माता, हेनरी, मकेले और सोबोल। अभी के लिए इनके किसी भी डिफेंडर को मैं डायरेक्ट रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, because अगर पीएसजी भी इनको चार पांच गोल मार के थ्रैश करती है, जो करने में पूरी तरह से कैपेबल है, तो इनके डिफेंडर नेगेटिव में पॉइंट दे सकते हैं और यूसीएल में डिफेंसिव वाइज अच्छा भी नहीं कर रहे। स्टिल अगर आपके पास क्रेडिट नहीं प्रॉब्लम हो रही है या आपको एक डिफेंडर पिक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा एक ही रिकमेंड करूंगा, आप माता या सुबोल में किसी एक के साथ जा सकते हैं, ज़्यादा सेफ सुबोल रहेंगे, इनका सिलेक्शन अच्छा है, दोनों डिफेंसिव वाइज अच्छा है और दोनों के पास अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है, तो मे बी इन दोनों में किसी एक के साथ जा सकते हैं। सेंटर बैक्स ने फैंटेसी वाइज कुछ ज़्यादा खास नहीं किया। बलंटा अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकता है और क्रेडिट क्रेडिट भी इनका कम है, तो इनको रिकमेंड करूंगा। अच्छे टैकल्स इंटरसेप्शन ये करते हैं। रिट्स आप इग्नोर कर सकते हैं, तो थोड़ा क्रेडिट भी हाई है और रिसेंट फॉर्म इनकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तो अभी के लिए रिट्स को इग्नोर कर रहा हूँ। हांस वेनाकर ये इस टीम का one of the best player है और इन्होंने लास्ट टाइम ही पीएसजी के अगेंस्ट गोल मारा था, जो पीएसजी और इनका मैच हुआ था, जो लास्ट मैच जो सबसे पहला मैच था इस ग्रुप स्टेज का, और ये ब्रूगा के घर में हुआ था। इसके साथ ये हर मैच में अच्छे डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी देते हैं और बहुत चांस क्रिएट करते हैं, यानी कि ऑफेंसिव वर्क भी करते हैं। और आप देखिए तीन गोल के साथ ये अभी यूसीएल में इनके टॉप स्कोरर है, फ्री किक वगैरह भी बहुत अच्छी लेते हैं, कॉर्नर किक भी लेते हैं, तो वेनाकन मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा। और इनका ही क्रेडिट है नाइन पॉइंट फाइव और इनके ही वजह से मैं यहाँ पे डी मरिया पिक नहीं कर पाया। अगर कोई इनको ड्रॉप करता है वो अपनी टीम में ईजिली डी मरिया को यहाँ पे एडजस्ट कर सकता है। फिलहाल जो फॉरवर्ड थ्री है, डी कैटलेरे, दोस्त और नोआ लैंग, ये तीनों इनके एक तरीके से कह लीजिए अटैकिंग फोर्स हैं, बट दिक्कत क्या है ना, ये तीनों को ही अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा because इनका क्रेडिट बहुत आई है। डी कैटलेरे nine point five, nine point five Lang और बास दोस्त है नाइन के। अब प्रॉब्लम क्या है, अगर हमें इनमें से किसी को पिक करना है तो हमें हकीमी या दूसरे मेसी एम्बापे में किसी को ड्रॉप करना ही पड़ेगा, जो मैं ड्रॉप करने का बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता, तो इस वजह से मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ। और अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आता है उतने फैंटेसी पॉइंट भी नहीं देंगे। बट कैटलरे और लैंग ने जो लास्ट टाइम पीएसजी के अगेंस्ट मैच हुआ था बहुत बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया था, लेकिन अभी रिसेंटली इन्होंने लीग में तो अच्छा किया है, जो अपने वहाँ लीग में गोल असिस्ट रेगुलर कर रहे हैं, बट यूसीएल में उतना अच्छा नहीं किया। स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, आप डी कैटलरे के साथ जा सकते हैं, सिलेक्शन आई है, बट लैंग भी एक अच्छे खासे प्लेयर है। और आपको याद होगा ये लैंग वही है जो नेमार के स्टाइल में खेल लेते पूरा, जब लास्ट टाइम ब्रूगा और पीएसजी का मैच हुआ था। बेस्ट दोस्त पास में पास्ट में बुंदेसलीगा में भी खेले हैं, ये एक वन टच स्ट्राइकर है, क्वालिटी सर्विस मिली, फिनिश कर दी गई। अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आया बिल्कुल भी पॉइंट नहीं देंगे। बट अभी रिसेंटली इन्होंने कुछ पेनल्टीज ली है क्लब ब्रूगा की, तो अगर आपका क्रेडिट एडजस्ट होता है नाइन पॉइंट नाइन क्रेडिट में मिल रहा है, आप इन पे पॉइंट ले सकते हैं। तो ये क्लब ब्रूगा की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। हाँ, अगर मेसी एम्बापे में किसी को रेस्ट मिलता है तो आप डी कैटलर नोआ लैंग में किसी एक को अपनी टीम में श्योरली एडजस्ट कर सकते हैं, फिर क्रेडिट प्रॉब्लम आपकी बच जाएगी। बाकी ये मैंने आपको सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी।
और ये इनके अभी तक के इस सीजन के यूसीएल के स्टेट है। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू वन या एक टू नील पीएसजी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। फिलहाल ये डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने मिनियोलेट लिया है क्लब ब्रूगा के, और एक डिफेंडर मैंने लिया बिकॉज 8.5 में मिल रहा है, क्रेडिट एडजस्ट भी हो रहे हैं। सो बॉल यहाँ से मार्किनियोस पिक किए हैं, हकीमी और न्यूनो मेंडिस हैं। यहाँ अभी डीमरिया ड्रॉप किए हैं, एम्बापे हैं, मेसी हैं, विराती और नेमार, इन चारों सॉरी विराती और वाइनोल्डम, इन चारों को पिक किया। यहाँ मैंने बलांटा लिए डिफेंसिव मिडफील्डर और हांक वेनाकर लिए। अगर आप पीएसजी फेवर करें ये दोनों बेस्ट ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के। अब कॉल आपका है Messi captain Mbappe vice captain करना है, Mbappe captain Messi vice captain करना है। ये पूरा लक पे डिपेंड करेगा इन दोनों में आज कौन अच्छा करेगा। अगर आप अपोनेंट को फेवर कर रहे हैं तो आप नोआ लैंग, वनाकन या डी कैटलरे जिनको भी पिक कर रहे हैं उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी में एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी। जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।